हलो बच्चों स्वागते मिले चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर प्रिजेश अब हम करने जा रहे हैं 77 सम What of power of different dice जेखो दो डाइस स्प्रोग करने कीबात हो अंबात के सबसे पहले आपको सेंपल स्पेस लिखना पड़ेगा सेंपल्स स्पेस बनाना पर आवे ऑगर दो डाइस ठ्रोग करेंगे तो क्या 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 होता हcak़ा키 पहले dice में 1 आएगा, दूसरे dice में 2, पहले में 1, तिसरे में 3, पहले में 1, फिर 4, पहले में 1, फिर 5, 1, फिर 6, उसी तरह से, अगर पहले में 2 आ रहा है, second में 1 आ सकता है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, 2, 4, 2, 5, 2, 6, आ रहा है समझ में, उसी तरह से, अगर पहले में 3 आ ग सकता है फिर 4 आ सकता है पहले डाइस में तो फिर 1 आ सकता है दूसरे वाले में अगें समझ रहा है आपको इसी तरह से आपके सारे पैटर्स बनते जा रहे हैं अब ऐसे 5,1 5,2 5,3 5,4 5,5 5,6 6,1 6,2 6,3 6,4 6,5 6,6 6,5 6,6 अब इससे जादा नहीं बन सकते क्यों क्यों कि आरे 6 ही तो होते हैं डाइस में नंबर आ रहे समझ में आपका N of S क्या रहा है 36, total 36 possibilities आती हैं अब वो क्या पोल रहा है कि भाही probability नहीं कर लो कि prime number आ रहा है कब आ रहा है इच डाइस पे हर एक डाइस पे prime number आना चहीं मतलब क्या 1 तो prime number होता नहीं पहले चीज़ वन इस not a prime number ठीक है 1,2 हो सकता है नहीं हो सकता बोलाना नहीं 1 नहीं हो सकता है ना प्राइम नहीं होने वाला अच्छा 2,1 नहीं हो सकता है, 2,2 हो सकता है, 2,5 हो सकता है, फिर 3,2 हो सकता है, 3,3 हो सकता है, 3,5 हो सकता है, 4 का हो नहीं सकता है, 5,2 हो सकता है, 5,3 हो सकता है, 5,5 हो सकता है, कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, ठीक है, सो हम लोग क्या लिखेंगे, let, let a is the event, let a is the event of getting, event of getting, prime numbers on each dice, ठीक है, so therefore, आपके a में कौन से कौन से आ जाएंगे element, आपके a में आ जाएगा 2,2, फिर आएगा आपका 2,3, फिर आएगा आपका 2,5, फिर आएगा 3,2, फिर आएगा आपका 3,3, फिर क्या आएगा भई, बताओ जला, 5,2 आ जाएगा, 5,3 आ जाएगा, 5,5 आ जाएगा, कितने बढ़े, तीन, शे, ठीन्ना हो गए, so therefore, आपका n of a कितना आया, 9 so therefore probability of A कितना हो जाएगा number of favorable outcomes number of favorable outcomes upon total outcomes आ रहा है समझना total outcomes favorable outcomes कितना है 9 मतलब इसको कैसे लिखो कि n of A upon n of S ऐसा समझो n of A अभी निकाला पूना है therefore n of A कितना है 9 n of S कितना है 36 this is equal to 9 upon 36 this is equal to 1 upon 4 so probability of getting prime number on each dice is 1 upon 4 so उसी तरह से हम को दुसरा करना है हम लिखेंगे let B is the event B is the event of B is the event of getting event of getting a total of 9 or 11 मतलब 9 या तो 11 यह होना चीब अब देखते हैं चलो अब ऐसे देखो ऐसे दोनों नमबर ऐसे होने चाहिए कि या तो प्लस करने पर 9 बने या तो फिर 11 बने ऐसे कौनसे कौनसे नमबर हो सकते हैं सबसे पहले यहां पर बन रहा देखो 3,6 फिर उसके बाद आपका 4,5 आ रहा है फिर आपके पास 5,6 बाजू में दिख रहा है 3,6 आपका 9 हो रहा है यह भी 9 हो रहा है 5,6 11 भी लेना होगा आपके बने 5,4 बाजू 5,6 बहूर रहा हूं । 6,3 और 6,5 आरहएं समाझे दो सो इसके सिवा और निहीं हो maximum तो किशे है颁 मट्णब आपके पास ले psychiat्या है उत्हां है इस वाट कितने हैं लिखते हैं चलो पहले तो 3,6,4,5 ये खो गया फिर 5,4,5,6 आगे समझ में फिर 6,3,6,5 6,3,6,5 ठीक है Okay so therefore N of B कितना होंगे N of B is 6,नाफ पैस समाझ में so therefore P of B क्या होगा, P of B is N of B upon N of S What is N of B ? 6 upon 36.This is equal to 1 upon 6. So therefore, probability of getting a total of 9 & 11 is 1 upon 6 easy I hope आपको मेरा explanation समझ में आयेगा, असी थरक किसम हम करते रहेंगी 78 सम आपको अगले वीडियो में देखने मिलेगा ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में जहापे हम 78 सम करेंगे तिल दाना प्रैक्टिस करें और जाज से जाज से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ आप मेरे फेज़्टू को भी फालो कर सकते हैं करेंपको अगले प्राइब कर देखने झाले को अगले को और झाले को प्राइब देखने चैनल को आपको करेंगे